नमस्कार दोस्तों, इंपॉर्टेंट टॉपिक है भुवनेश्वर में आर्मी ऑफिसर एंड उनकी फैंसी के साथ जो इंसिडेंट है उसका बहुत एनालिसिस ज़रूरी है। थोड़ा डिले में मैं बताता हूँ क्योंकि और तथ्य भी कुछ आ जाते हैं और इसको डीपली एनालाइज करते हैं because इससे डिस्टर्बिंग ट्रेंड्स निकल कर आ रहे हैं एंड आम जनता को not only ये डिस्कस करना है बट इस पे अपनी ओपिनियन भी रखनी है। धर्म खतरे में है, धर्म खतरे में है, सुनते हैं ना जी? नहीं, लेटेस्ट न्यूज़ है, ब्रेकिंग न्यूज़ है, भारत में भारत का फौजी खतरे में है, भारत का फौजी खतरे में है, हमारे फौजी भाई खतरे में हैं, उनकी पिटाइयाँ हो रही हैं। तीन incident back to back. Rajasthan में फौजी भाई की पिटाई हुई, पैरा एसएफ का जवान था, पैरा एसएफ का एक जवान 25 आतंकवादियों पे भारी पड़ता है, दुश्मन पे भारी पड़ता है, ये ट्रेनिंग है, उसकी पिटाई हुई। मऊ में, इंदौर में इंसिडेंट आया, rape of one lady friend and उनकी पिटाई बाय मिसक्रीडियंट्स जो रात को घूम रहे थे, वो इंसिडेंट आया। उसके बाद अब लेटेस्ट ये भुवनेश्वर वाला आया है, तो इस पे स्टिक करेंगे, इस इंसिडेंट पे बात करेंगे और दो तीन ट्रेंड क्या निकल कर आए हैं उस पे बात करेंगे। एंड हमेशा की तरह होपलेसनेस पे नहीं छोड़ूंगा, सिर्फ ये निंदनीय है, नहीं होना चाहिए, इमोशंस पे नहीं छोड़ूंगा, प्रैक्टिकल बात बताऊंगा और वो सुनी भी जाएगी देर सवेर। एंड उसमें किसी के मिर्ची लगेगी तो जिसके लगनी है लग जाएगी, पर आप कमेंट सेक्शन में बताना कि वो इलाज सही है या नहीं। इस केस की बात करते हैं। That lady, महिला और मेजर साहब रात को there was an brawl कह लें या कहा सुनी कह लें एक पब के बाहर, उसमें वीडियोस अब रिलीज़ करे जा रहे हैं और उन वीडियोस का रिलीज़ करने का पर्पस भी जो मैं बताऊंगा कि ये केस तो हो गया है तो भ्रांति फैलाना है वीडियो के थ्रू। उस वीडियो में एक वीडियो निकला है जिसमें सेवन बॉयज़ हैं, मेन कह लो बॉयज़, कॉलेज के इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं, बाद में पता चला वो अरेस्ट हुए, चार घंटे में बेल भी होगी। उन सात का एक लेडी जो है इन पॉइंट वो कह रही है कि तुम कौन हो, तुम कौन हो, मैं कुछ मर्जी कपड़े पहनूं, मैं मैं अपना कुछ पैर दिखाऊं, मैं बाल दिखाऊं, ऐसे एग्जैक्ट मैं कोट करके बता रहा हूं। और उसमें वहाँ से बोल रहे हैं कि ये दिल्ली नहीं है, ये दिल्ली नहीं है, ये भुवनेश्वर है। तो इससे ट्रेंड्स को आगे भी एनालाइज करेंगे तो ये ब्रॉल है। इसमें जो महिला के साथ जो फौजी अधिकारी थे वो उनको अलग करके किसी तरह ले जा रहे हैं एंड वो उतना वीडियो ख़त्म हो जाता है और ये चले जाते हैं। इसके बाद जो न्यूज़पेपर्स में और हर जगह सोशल मीडिया पे आया है कि they went to the police station because they were afraid कि ये सात लोग चेज़ करेंगे, क्योंकि उस टाइम पे जो चीफ मिनिस्टर साहब हैं उड़ीसा और उनके नाम भी थ्रो राउंड करे गए थे और उस वीडियो में दिख रहा था ब्रॉल वाले में। तो इन लोगों ने लाइक एनी गुड सिटीज़न ये सोचा कि अगर ये मैटर एस्केलेट करेगा या वो उनके पीछे आएंगे या कुछ और होगा तो it is logical कि ये इंसिडेंट हुआ है तो जाके इसकी कंप्लेंट पुलिस स्टेशन में लिखाई जाए, नहीं तो कल को कुछ और बात किसी और लेवल पर ना निकले और कोई ये ना पूछे कि अगर तुम्हारे साथ कुछ गलत हुआ था तो तुम क्यों नहीं तुमने कंप्लेंट लिखाई। एक तो इनको भय ये भी था कि इसके पीछा पीछे भी कर सकते हैं। तो ये दोनों के दोनों एक पुलिस स्टेशन में जाते हैं। उस पुलिस स्टेशन के अंदर सबसे पहली चीज़ तो कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं, और वो भरतपुर पुलिस स्टेशन में चार पाँच महीने पहले एक वीडियो है सीनियर पुलिस अधिकारी का सेइंग कि मॉडल पुलिस स्टेशन है, सीसीटीवी लगे, कुछ लगे, सीसीटीवी थे ही नहीं। अब ये इंक्वायरी बताएगी जो डलेगी कि क्या थे और रिकॉर्डिंग हुई थी और गायब किए गए या थे ही नहीं। Either way it speaks very poorly on the police कि भाई सीसीटीवी थे और गायब कर दिया फुटेज या सीसीटीवी था ही नहीं। Either way it is against the rule which is there की सीसीटीवी होना चाहिए। उसके बाद इन लोगों ने कंप्लेंट लिखाने की वहाँ कोशिश करी, वो लिखी नहीं गई। और फिर जो महिला जो है उनकी चोटें आई हैं, ब्लीडिंग नोज से हुई है, उनने पब्लिकली भी कुछ काफ़ी चीज़ें बोली हैं कि उनका कपड़े करे गए पुलिस ऑफिसर ने आके, ये क्लेम है कि ऐसा है, अब इंक्वायरी भी होगी कि उनने अपने पैंट उतारी और वो सबको पता है, मैं वो थोड़ा बोलने में उस तरह लगता है, पर काफ़ी मॉलेस्टेशन लेवल तक की चीज़ हुई। जो लेडी पुलिस थी उनने उनको घसीटा और उनने अपने दांत से उनके हाथ भी काटे इन सेल्फ डिफेंस, जिस तरह उनको घसीटा जा रहा था। और जो सैन्य अधिकारी थे उनको उनने जेल में डाला। और ये जो लेडी हैं, महिला हैं, ये लॉयर भी हैं, एडवोकेट भी हैं। अब इनका जो वीडियो चलाया जा रहा है, जो पुलिस वीडियो ले रही थी, उसमें this lady is appearing agitated. तो ऑफकोर्स सारी चीज़ की नहीं बताई, वो बार बार अगर आपके साथ इतनी ज्यादती हो रही है, आप वहाँ से आए हैं कंप्लेंट लिखाने, आपकी कंप्लेंट नहीं लिखी जा रही, तो ये बोल रही है कि आप नाइटी में क्यों हैं, ये लेडी बोल रही है पुलिस महिला को कि ये कैसी ड्रेस में हैं आप, ऐसे क्यों कर रहे हैं, और वो बार बार उनके वीडियो बना रहे हैं और उनके उनको उनने जेल में डाल दिया। तो what did the police want कि तुम्हारे पीछे सात लड़के हैं, तुम दोनों जस्ट इमेजिन करो, पुरुष और महिला दोनों आए हैं पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट लिखाने, शरण लेने, उनसे हेल्प की उम्मीद करने, तो पुलिस ने ये जो अद, आ, मेल है, अधिकारी है, इसको जेल में डाल दिया और इसको बोला अब तू जा बाहर रात के टाइम।
मतलब why will she even go? एक तो फैंसी को अंदर डाल दिया, दैट इज वन एस्पेक्ट, ठीक है, कि उसको छोड़ के अब कैसे जाएं। सेकंड इसके बाहर जाएं कैसे भी, बाहर जाके क्या होगा? ये पुलिस की ये, ये सी एक आईक्यू होती है नहीं। और उनके जो डीएसपी और बाकी जो स-, पुलिस अधिकारी अगले दिन आईपीएस को बयान दे रहे हैं, ये आए थे, इनने बदतमीजी करी, हमने इनके अगेंस्ट एफआईआर डाला, उल्टा उस महिला को अरेस्ट कर लिया और इस महिला को बेल लेने हाईकोर्ट जाना पड़ा। गजब है जी, हम तो हैरान हैं, परेशान हैं, ये देश का हाल है। मतलब पुलिस का ऐसा काम हो चुका है, ऐसे काम तो पुलिस जो ये इस केस ने निकाला है, ऐसे काम तो पुलिस ब्रिटिशर्स के टाइम पे भी नहीं करती थी, फ्रीडम, फ्रीडम फाइटर्स के लाठी मारती थी, यस, बट ये बेहुदे काम तो उस टाइम भी नहीं कभी हमने सुने, कभी रिकॉर्डेड हिस्ट्री के अंदर इस तरह काम हुए हों। यहाँ मिलिट्री का, फौज का मोराल पे क्या इफेक्ट होगा? फौज का जवान सोच देखेगा कि जवान तो पिट ही रहे थे राजस्थान में, अब अफसर भी पिट रहे हैं, मऊ में पिट रहे हैं, यहाँ पिट रहे हैं, और यहाँ तो पुलिस वाले ही पीट रहे हैं। ये पुलिस वालों के क्या किंक है कि ये मिलिट्री वालों से क्या अपने आप को समझते हैं ऊपर, मोर मैन समझते हैं कि हम इनको पीट देंगे। इनको कुछ आइडिया भी है कि क्या है ये और क्या ट्रेनिंग है? कुछ आइडिया भी है पुलिस वालों को कि तुम क्या हो, तुम इनके नाखून के बराबर भी नहीं हो तुम्हारी औकात। लेकिन ये कौन समझाए इनको, क्योंकि एटीट्यूड है ना, ताता तीना, आईपीएस, यूपीएससी, तो ये, ये क्या सिफारिश से भर्ती होते हैं फौज में? इनकी ट्रेनिंग ऐसी ही है। The military community on one side and the military leadership is, military community is very agitated as, as seen by retired generals and ex-servicemen forums and all, and rightly so. वो महिला भी ब्रिगेडियर की बेटी है। मैं ये नहीं कह रहा कि ब्रिगेडियर की बेटी कोई बहुत स्पेशल होती है, सब स्पेशल होते हैं, ऐसा नहीं है, सब महिलाएं चाहे किसी की भी हों, लेकिन ब्रिगेडियर की बेटी, मेजर साहब, फैन से रात का टाइम, सात लोग पुलिस स्टेशन में, क्या वो महिला और वो पुरुष पु-, पुलिस में स्टेशन में उनकी नींद खराब करने गए थे? वहाँ नज़ारा ही ज-, रात को गए तो कुछ अलग था। अब उस पर मैं ज़्यादा कमेंट नहीं करूँगा बिकॉज वो इंक्वायरी दिखाएगी। They were not willing to write the complaint, और फिर मैटर को इतना एस्केलेट करना पड़ा। फिर शुरू में हुआ कि पुलिस वालों को हटा देंगे, फिर बोला चलो अब सस्पेंड करेंगे। देश का मोराल, देश की फौज का मोराल बहुत लो होता है। एंड आप उड़ीसा में नहीं रहते मान लो, या कहीं भी डायरेक्ट सानू की अप्रोच है ना, की फर्क पैदा हो गया फौजी के साथ।
हर हिंदुस्तानी भारतीय को इफेक्ट करता है कि ये जो फौज है ना वो फेसलेस है। उड़ीसा में तो उड़िया वाली पुलिस होगी, हरियाणा में हरियाणा वाली पुलिस होगी, हरियाणा के आदमी होंगे, ठीक है, राजस्थान में राजस्थानी मिलेंगे, वो तो वहीं वहीं है ना। उसके रिकॉर्डिंग पे आ रहा है, वो प्राइम मिनिस्टर बोल रहा है, चीफ मिनिस्टर के नाम को प्राइम मिनिस्टर बोल रहा है, जो सात लड़के जो ब्रॉल हो रहा था उसके अंदर कि तुम्हें पता है यहाँ का प्रधानमंत्री कौन है, ये तो आईक्यू लेके बैठे हैं वो। तो आप ये सोच सकते हैं कि इसमें तीन चीज़ें दिखाने की कोशिश करी गई है कि महिला है, पब में गई है और कपड़े ऐसे हैं और उस कपड़ों पे कमेंट कर रहे हैं, ये डेंजरस ट्रेंड है। हमारे यहाँ सेक्सुअली इतने डिप्राइव्ड डिप्रेव्ड हो रखे हैं मेन, यंग मैन, कि अगर उनको कोई महिला किसी और आदमी के साथ रात के टाइम कहीं जाती दिखे तो एक उनको लगता है she is available and she is inviting. Nirbhaya कांड में भी तो ये स्टोरी थी ना, उनके इंटरव्यू हमने पढ़े थे। अब डिस्टर्बिंग ट्रेंड ये कि वो एक तबका था जिनको हम ये कह सकते थे ये पढ़े लिखे नहीं है, ये गरीब लोग हैं, ये सोशल मिसफिट्स हैं, पता नहीं कहाँ रहते हैं और ये हैं। अब तो ये तो पढ़े लिखे इंजीनियरिंग वाले हैं, मिडिल क्लास में भी ये सोचोगे ये सबसे डिस्टर्बिंग ट्रेंड है। मु-, हिंदू मुसलमान में तो चल ही रहा था देश खतरे में, जो चलता ही ये नैरेटिव कि इनसे तो डरना ही है और ये सब चल रहा है। महिलाओं के अगेंस्ट एक नया नैरेटिव आ चुका है where everybody will hate women, क्योंकि सेक्शन 498 करती हैं, they sleep round, they do all this activities, सब जगह माहौल पूरा बना दिया है। अब कोई लड़की मिल जाए रात को बाहर चलती तो भैया हम तो उसको slut shame is the word वो करेंगे। This is the, this is the status of India. और ये कह रहे हैं मोदी जी अमृतकाल है, ये, ये विष काल है, डार्क एजेस हैं। एक बेटी जो काम करने के लिए जाती है सी ए एना सेबेस्टियन, उसको काम के बोझ में मार देंगे। एक जो नौकरी के लिए रात को ड्यूटी पे रहती है कोलकाता के अंदर हमारी बेटी, उसका घिनौना, उसको सिक्योरिटी नहीं देंगे। और वहां की गवर्नमेंट, कोई इसमें कोई एक ये ऐसा नहीं है कि बीजेपी है, हालांकि राजस्थान, मध्य प्रदेश एंड उड़ीसा में भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जुमला पार्टी की बहुत बड़ी सरकार है। वहां ममता दीदी की सरकार का भी यही है, वो उनने निकाल दिया ऑर्डर कि अब महिलाओं को रात को ड्यूटी नहीं देनी डॉक्टर्स को, ये अप्रोच है। वहां सुप्रीम कोर्ट में चंद्रचूड़ जी ने बोला कि भाई you are suppose to provide security, you are not suppose to tell people to stay at their home. ये तो बड़ी अच्छी चीज़ है, महिलाओं के साथ कुछ है तो महिलाएं घर में रहो, तो फिर बता दो ना, बता दो कि हम अफगानिस्तान बनते जा रहे हैं। बाकी वो, वो जो थे ना हिजाब का इशू चल रहा था कि वो नहीं पहनना चाहिए, तो अपनी बाकी महिलाओं को भी प-, पहना दो। हम, हमारा धर्म भी वो कर लेता है, बिकॉज वही है ना, रात को दिख जाए, दिन में दिख जाए, कंट्रोल नहीं होता, आदमी है, आदमियों से पुलिस वालों से कंट्रोल नहीं होता। अब इसके भी नैरेटिव कुछ बना देंगे क्योंकि इन्वेस्टिगेशन तो नहीं की है।
इन्वेस्टिगेशन उन्हीं की है। वो उस, मुझे एक चीज बताओ, उस महिला का क्या इंटेंशन और मोटिवेशन है रात को जाके पुलिस स्टेशन में कुछ हल्ला मचाने का फालतू में? उन्हें क्या मोटिवेशन है? कोई आदमी पुलिस वाले की शक्ल भी देखना चाहता है आम आदमी? आप लिखो, क्या आ, आप लिखो अपने दिल पे हाथ रख के, क्या पुलिस वाले, आप एक नॉर्मल लॉ अबाइडिंग सिटीजन हैं इंडिया के, tax paying and lawful life जीने वाले, आपको पुलिस वाले कोई, मैं यहाँ नहीं पूछ रहा कौन से स्टेट की पुलिस, क्या पुलिस वाले को देख के आपको कॉन्फिडेंस आता है या ऐसे होता है कि यार कहीं बस इनके दर्शन मत करा? एक गाड़ी चोरी हो जाए ना, खून के आंसू निकल जाते हैं आदमी अपनी, वो नहीं कि गाड़ी दिला दे मुझे, वो जो एफआईआर लिखनी होती है ना कि एक पेपर आपको मिल जाए ताकि भाई उस गाड़ी के साथ कुछ हो तो आप प्रोटेक्टेड रहें, उसमें आदमी ऐसा रो जाता है कि मतलब क्यों कहाँ थी तेरी गाड़ी, क्यों उठी तेरी गाड़ी, क्या हुआ, क्या प्रूफ है। मतलब वो अपनी एक, आपको सिर्फ वो एफआईआर की कॉपी चाहिए कि भैया मैं थोड़ा वो हो जाऊं, ढूंढ के तो कोई नहीं लेके आता। पुलिस का सिस्टम आज के दिन हो गया है, राजनेता के लिए अकाउंटेबिलिटी है, फोन आएगा तो काम करेंगे, अगर तुम यहाँ आए हो और तुम्हारे लिए सिफारिश का कोई फोन नहीं आया है तो तुम्हारी कोई औकात ही नहीं, we can do anything with you. Otherwise मुझे बताओ, पुलिस वालों को अगर वो बोल रहे हैं कि यार ये सेना का अधिकारी है, दो पैसे का प्रोटोकॉल भी नहीं पता, रूल्स भी नहीं पता, प्रॉब्लम तो ये है, हंगे के बल जो कहते हैं ना हरियाणा में वर्ड है, हंगे के बल चल रहे हैं, आम पुलिस हैं, हमसे ऊपर कौन, हमसे ऊपर कौन। अगर उन्हें इतना भी पता होता कि भाई रूल के हिसाब से सैन्य अधिकारी को बिना proper procedure, warrant involving the army and दो इल्ज़ाम रेप एंड मर्डर, उसके आप ऐसे नहीं डिटेन कर सकते, कर ही नहीं सकते, प्रोसीजर ही नहीं है। इत, इतना भी नहीं पता, सुत्ती पैसी वाह क्या हम, ये उड़ीसा है, क्या उड़ीसा में चेंज हुआ है? एक बीजू अपने नवीन पटनायक जी की सरकार चेंज हुई है, बस देख लो तमाशे। कभी हमने उड़ीसा में ऐसे नहीं समझा था वो तू इसको पॉलिटिक पॉलिटिकल तो जी सांस लेना भी पॉलिटिकल है, इंडिया में तो पॉलिटिक्स ही चल रही है, फॉग नहीं चल रहा, पॉलिटिक्स ही चल रहा है। क्यों नहीं बोला जाएगा, क्यों नहीं पॉलिटिकल होगा? हरकतें ऐसी हैं, जिस स्टेट में उसको कॉल आउट करो ना, कांग्रेस की गवर्नमेंट में कुछ हो रहा है उसको बोलो, टीएमसी की में हो रहा है टीएमसी की में बोलो, बीजेपी की में हो रहा है तो बीजेपी की में बोलो। तभी आम आदमी को ये पॉलिटिकल पार्टीज के दोस्त नहीं बनना है कि नहीं तो बीजेपी के मत बोल, धर्म खतरे में हो जाएगा। अरे यहाँ फौजी खतरे में है, तेरा धर्म का तो नंबर देख, देश खतरे में हो जाएगा। फौज का आज के दिन ये सोशल मीडिया है, ऐसा तो है नहीं कि जो इंसान बॉर्डर पे बैठा है उसके पास मोबाइल फोन नहीं है, उसके पास सोशल मीडिया नहीं आता, वहां इंटरनेट नहीं आता, वो भी देख रहा है क्या हो रहा है। We as citizens of India, are we worth defending? Are we, are we, we do we deserve a Fauji to die for us? First of all, we have to deserve this, country has to deserve this. And in हरकतों से do we deserve?
आप अपने फौजी के साथ ये कर रहे हैं, सर्विंग फौजी के साथ। रिटायरों को तो खूब पीटा था यहाँ पे जब प्रोटेस्ट कर रहे थे, सर्विंग के साथ अब ये हाल हो रहा है। डूब के मरना चाहिए सारे सिटीजन्स को शर्म में। मैं, मैंने तो पांच सात दिन से वीडियो ही नहीं बनाया इस चैनल पे, क्योंकि I was like कि यार कुछ फर्क नहीं पड़ता, कुछ नहीं होता। अब फिर हिम्मत करके एंड कि नहीं यार बोलना तो पड़ेगा, क्योंकि हमारे जैसे जब बोलेंगे नहीं तो कहेंगे क्या फर्क पड़ता है। फर्क तो पड़ता है, फर्क तो पड़ता है। हवा निकालने के लिए एक सुई बहुत है, एक, एक चींटी बहुत है हाथी की सूंड में। प्रॉब्लम ये है सब लोग फील करते हैं, प्लेटफॉर्म नहीं होता, ट्विटर पे नहीं जाते। मैं प्लेटफॉर्म दे रहा हूँ, कमेंट सेक्शन की भरमार करो, दुनिया देखती है ऊपर वीडियो। एंड पॉलिटिशियंस तो जब पॉलिटिक्स पे जागता है, जैसे ही ट्विटर पे ज़्यादा हुआ ये हुआ, तब वहाँ की संज्ञान लिया। भारतीय जनता पार्टी की चुनिंदा सरकार, सबसे बड़ी पार्टी ने संज्ञान लिया। हर जगह इंडिया में आज के दिन ये विश्वगुरु वाले काम नहीं है, यूक्रेन वॉर रुकवा दो, यूक्रेन में और पुतिन का दोस्ती करा दो, अपना रायता संभलता नहीं है। अपने सिटीजन्स क्या फौजी सिक्योर नहीं है, और चल रहे हैं बिदेन से मिलने, वो जो, जो कि प्रेसिडेंट भी नहीं बनने वाला, कमला हैरिस बनेगी या ट्रंप मिलेगा, घूमी घूमी गले मिलो, वो, वो उससे बोला नहीं जाता बिदेन से। नहीं तू मोदी जी के, अरे भैया देश का मुखिया is responsible for everything. Police reforms across India central government कराएगी या उड़िया, उड़ी, उड़ीसा गवर्नमेंट कराएगी या महाराष्ट्र गवर्नमेंट कराएगी? लेकिन करना क्या है, जो ये इनको करने को बोलते हैं ये कर देते हैं पुलिस वाले, तो इनके तो अच्छे दोस्त हैं, बाकी जनता जाए बाढ़ में। जनता का क्या है, यहाँ कुछ बोल देंगे बोल देंगे। कोलकाता वाले बोलते हैं हाँ बंद कर दो ये लड़कियों को रात को ड्यूटी मत दो। पहले बोले हो तो क्या डॉक्टर्स ज्वाइन ज्वाइन यार जल्दी ज्वाइन करो, हो तो क्या कोलकाता पुलिस को देते हम सात दिन में रिजॉल्व कर लेते केस। और तुम तो किसी को पकड़ के किसी को डाल के रिजॉल्व कर ही देते ना, यही तो एटीट्यूड चल रहा है, हम ऐसे चुटकियों में रिजॉल्व कर लेते हैं। सीबीआई से हो नहीं रहा, इतने टाइम लग रहा है, पता नहीं कितना रहता फैला हुआ है उसमें। लेकिन हाँ ऐसे फैसला ऑन the spot करते चलो। और बुलडोजर जस्टिस का पता चल गया ना, सुप्रीम कोर्ट ने बता दिया, बड़े स्वाद आते थे। कुछ भी चल रहा है, क्योंकि ये क्या है ना, जब, जब आप काउ विजिलांटे, विजिलिटिज्म जो बोलते हैं, ठीक है, जब आप सुपरफिशियल इश्यूज को, जब गौ माता की रक्षा, गौ माता की रक्षा is okay, good, very good, you should do. What about Raksha of our बेटीज, real human beings? क्या इनका दर्जा गौ माता के बराबर तो आना चाहिए मेरे हिसाब से?
बराबर आना चाहिए। मैं नहीं कह रहा ऊपर करने को भी नहीं कह रहा, बराबर करने को ही बोल रहा हूं सिर्फ। यहां पूरा फोकस, सारी फालतू की चीजों में focus. One nation one election वो होते नहीं वैसे भी, ये चार स्टेटों के तो तुम दो फेज में करा रहे हो, कुछ भी जुमला होना कुछ नहीं, ये कोई भी मुद्दा उठा के कुछ निकाल दो, कहीं का कोई मुद्दा बना दो, और सारे बेशरम जो ट्रोल जो इनकी आर्मी है वो वो हर मुद्दे पे ले जाते हैं। और जनता, हम जनता का कोई खून खौलता नहीं, कुछ होता नहीं, क्योंकि किसानों की कोलकाता में बंगालियों का खोल रहा है, विच इज गुड. बंगाली जो भी इंटेलेक्चुअलिज्म है, लेफ्टिस्ट पना था या चौलबे नहीं अप्रोच थी, भाई कुछ तो बंगालियों में सही है बाकी कंट्रीज के, बा, बाकी कंट्री के कंपैरिजन में। They are still not letting it go down. Mamata Banerjee is having a difficult time, which is very good, she should have a very difficult time. And मेरे को तो अप्रिसिएशन है, बंगाली भाइयों के लिए अप्रिसिएशन है। बाहर भी गाने भी बनाए हैं उनने, इकट्ठे करा है, पूरी मशाल मार्च भी करी है। They are not letting this stop. But then what happens is, who will speak for the फौजी? Do you even know that people even know that ये इतना कंट्रोल में है फौज? आज से दस बीस तीस चालीस साल पहले की बातें होती, सोशल मीडिया कम था, ये था, भाई साहब you trouble, they are people train to kill and have their weapons. Why are you testing their patience? Here I want to tell this police people, I want to tell a solution. दो तीन रिकमेंडेशंस है। हर पुलिस आईपीएस ऑफिसर को तीन से चार महीने अपनी हैदराबाद की ट्रेनिंग के बाद फौज के साथ ट्रेनिंग में भेजा जाए, ताकि पुलिस को पता चल जाए कि पुलिस क्या है और फौज क्या है। एंड उनको बॉर्डर पे उस ट्रेंच में एक हफ्ता तो रखा जाए, जब फौजी फौज दो दो तीन तीन साल एक टेन्योर काटती है और हर आदमी अपनी बीस साल की सर्विस में दो या तीन टेन्योर भी काटता है over a period of time, पता चलेगा। फिर वो आके अंदर से इज्जत तभी आएगी। ब्रिटिश टाइम में मजाल है कि पुलिस आर्मी पे कुछ मतलब चूं भी कर ले। पाकिस्तान में पता है आर्मी का क्या होता है, क्या है आर्मी? तभी वो देश मरा होके भी खड़ा है ऐसे, क्योंकि उनकी फौज ऐसे है। मैं ये नहीं कह रहा वहां ऐसा हो जाओ, पर थोड़ी तो इज्जत दे लो। तुम्हारी फौज नहीं तो लड़ना है पाकिस्तान आर्मी से, उसी आर्मी से जहां पूरा देश कांपता है। इंडिया में डेमोक्रेसी है, मैं ये नहीं कह रहा कि इंडियन आर्मी ऐसा काम करे जो पाकिस्तानी आर्मी करती है, पर भाई तुम इज्जत तो दे सकते हो उन्हें, उन्हें पीटना तो बंद कर सकते हो। पाकिस्तान आर्मी में कैसे पार्टी हुई होगी कि ये इंडियन आर्मी के तो अफसर पीट रहे हैं पुलिस, बताओ। चाइना में भी पार्टी हुई होगी, चैंपियन खुली होगी, ओ इंडियन आर्मी ऑफिसर्स, उन्हें तो नहीं पुलिस, पुलिस ही पीट देती है।
शर्म शर्म शर्म। और I want all retired IPS officers, क्योंकि सर्विंग के तो अपने वो होंगे टंटे और मजबूरियां, I want all retired IPS officers to come out and tell that this is extremely wrong what has happened and what are the corrective measures to be put. There has to be a big कानून which comes and which is known to this all police वाले लोग। कोई वैसे भी बहुत इज्जत नहीं है पुलिस की इंडिया में, ये एक फैक्ट है, बोला नहीं जाता क्योंकि डरते हैं सब। वैसे सबको पता है, पुलिस वाले को देख के सबका मन हो जाता है, कोई रिश्तेदार भी हो तो ऐसा हो जाता है आदमी कि यार पता नहीं, ये फैक्ट है, पुलिस वालों को भी पता है। लेकिन इन हरकतों से, एंड कई बार मुझे बड़ा दिल धड़कता था कि नहीं यार ऐसे नहीं होना चाहिए, पुलिस वाले को किराए पे घर तो मिलना चाहिए ना, कोई, कोई नहीं देता कुछ नहीं यार, इतना भी क्या बुरा है, हमारे ही तो बच्चे हैं, यहीं तो गए हैं, क्या है। लेकिन भाई ऐसी हरकतों से स्टीरियोटाइपिंग होगी, ऐसी हरकतों से एक जगह नहीं, राजस्थान में भी, राजस्थान और उड़ीसा में क्या है, राजस्थान में भी हो रहा है, वो सोच ऐसी है। राजस्थान में तो उसके कपड़े उतार के वीडियो बनाया बोल के कि बोलो पुलिस आर्मी से बेटर होती है। पता नहीं क्या साइकोलॉजिकल इश्यूज है भाई। पुलिस को रिफॉर्म्स की जरूरत नहीं है, पुलिस को ओवरऑल की जरूरत है, ओवरऑल की, पूरी पुलिस को। ये उड़ीसा पुलिस में क्यों उड़िया हैं, राजस्थान पुलिस में क्यों सारे राजस्थानी हैं, इनको मिक्स करो, क्योंकि ये पॉलिटिशियंस और उनके साथ ऐसे हो गए हैं। 50% पुलिस बाहर की होनी चाहिए स्टेट की। अगर हरियाणा पुलिस में ह-, 10,000 आदमी है तो 5,000 आदमी बाहर के होने चाहिए, ताकि वो चेक्स एंड बैलेंस रहे। इंडियन रेलवेज में सब लोग हैं, इंडियन फौज में सब लोग हैं, हर जगह के, आपके सीआरपीएफ में हर जगह के लोग हैं, बीएसएफ में हर जगह के लोग हैं, आईटीबीएफ में हर जगह के रोल है, हर, हर जगह के लोग हैं। तो आपकी हर सीआईएसएफ में हर जगह के लोग हैं। तो उसी तरह पुलिस के रिफॉर्म्स बहुत ज़रूरी हैं। और आईपीएस को पिट्ठू लगा के पीछे दे के एसएलआर हाथ में 5 किलोमीटर की बीपीटी कराओ और बोल बेटा आ तू एक्सीलेंट टाइम में, और फिर पता चलेगा कि क्या होती है ट्रेनिंग। ठीक है, 3 महीने इनका पता होना चाहिए कि what is फौज। उसके बाद वंस you attend ना, then that respect is for life time. और एक बार आईपीएस के दिमाग भेजे में घुस गई ना, वो नीचे वालों में घुसा ही देगा। ऊपर से, ऊ-, ऊपर से एक बार सेट कर दो सिस्टम, अपने आप हो जाएगा। ये करके यूपीएससी के एग्जाम पास 32 साल की उम्र में, 12 साल बैठ बैठ के मुखर्जी नगर में, इतनी ग्लोरी नहीं मिलती, इतनी ग्लोरी नहीं मिलती कि लेके ज्योग्राफी का पेपर 200 क्वेश्चन आते हैं उसमें रट के ये लेके सहारा इधर उधर उसका बन गए कुछ, एंड उसके बाद फिर चौधरी आप, क्योंकि आपके पास न्यूसेंस है। आपने वो प्रहार पिक्चर देखी थी नाना पाटेकर की, वो वाले काम हो रहे हैं। एक प्रहार पिक्चर थी नाना पाटेकर की, वो वाले काम हो रहे हैं इसमें। This case is looking like that.
वो अगर आप वो पिक्चर देखो या कई लोगों ने आपने देखी होगी, the country which can not respect its armed forces will pay very very heavily, very very heavily. And police की nonsense has to be called out. अगर who will check in India that every police station has got a CCTV camera? Which agency will check? कौ-, कौन सा ऑडिट चेक है, कौन चेक करेगा? आगे भी वीडियो बनेगा। एक इंडिया में एक और वो हुआ है, आईएएस का जो पतन हुआ है ना पावर का, एंड ये पुलिस राज का बढ़ना, which has happened in this dispensation, and not many people will call out because people don't understand this politics. आम आदमी को क्या पता क्या हो रहा है, उसे तो धर्म खतरे में है, इन्फ्लेशन है, टैक्स है, नौकरी है, बस इसके बियॉन्ड तो ना है। इंटरनली क्या हुआ है, ब्यूरोक्रेसी के ऊपर क्या हुआ है, एंड ये वाला जो राज स्टार्ट हुआ है। IPS was always number 2, IAS was here, पर काफ़ी चीज़ें चेंज हुई हैं। वो मज़ा बहुत आया लोगों को आईएएस, आईएएस का जब हुआ कि ओ fall of this thing, but वो राइज किसका हुआ और उससे क्या हो रहा है, that is there for all of you to see. These people are public servants and they should behave like one, but they behave like rajas. Because क्या राजा से डायरेक्ट लिंक है पॉलिटिशियन से, पॉलिटिशियन ने कुछ बोला वो काम कर दिया, बाकी सानू की, बाकी हम देख लेंगे। अदरवाइज आप ये देखो कि वो क्या है पुलिस का, क्या क्वालिफिकेशन है उसकी, क्या सीनियरिटी है। ये यही चीज रिवर्स हो जाए तो क्या होगा कहीं पे, और होती हो भी सकती है। आर्मी के ऑफिसर्स की बाय लॉ बहुत पावर्स हैं। Tomorrow if army officer is always on duty, पिक्चरों में भी सुना होगा, देखा भी होगा, if they start coming on leave, and they should with their service weapons because they are authorized to carry it, because they are always on duty, then you don't know what hit you. If they start coming on leave and traveling with service weapon, तो वो है। आर्मी वालों को भी ये है कि भाई अपना देख लो आप लोग, आपको भी मैसेज क्लियर है, देख लो कहाँ जा रहे हो, क्योंकि इज्जत पे अगर है तो आप देख लो क्या कर सकते हैं। And here the military leadership of this country will be tested, and citizens of India like me, aware citizens are watching the military leadership very very carefully. I will not leave this topic, I will try to get experts on it also, and we will not let this mudda like this. India needs to know what is happening. Military leadership as of now has sounded reasonably okay and they are doing what is expected of them till now. But कभी क्या केस का वो नहीं होता कि कर दिया शुरू में ठीक कर दिया, आगे क्या है। इस केस में जस्टिस जैसे बोलते हैं should not only be done, it should seem to be done also, कि जस्टिस मिली है। जो जवान बॉर्डर पे वहाँ खड़ा है उसको पता होना चाहिए इस केस का क्या हुआ, क्योंकि कहानी में और सिचुएशन में ये कुछ भी ट्विस्ट कर सकते हैं। अब सारा केस बना दिया कि इनने दे वर इंटॉक्सिकेटेड एंड इनने टैक्सी वो नहीं बनाया। गजब है यार, गजब है। मतलब कोई किसी के पीछे भागे तो उसको वो इंटॉक्सिकेटेड है तो उस पर एफआईआर करके उसको अंदर कर दो सबसे पहले कि तू आए क्यों हमारे पास। गजब पुलिस है यार कि मतलब ये कहते हैं इनके बिहेवियर से ये मैसेज क्या देना चाहते हैं कि हमारे पास आ मत जाना, क्योंकि रात को अगर तुम्हारे पास कुछ हो रहा है और तुम हमारे पास आए तो हम तुम्हें अंदर कर देंगे। This is the message this police has given. बहुत निंदनीय है, शर्मनाक है and somebody has to take संज्ञान and restore the confidence in everything. Here the ये सारा कॉन्फिडेंस हिल गया, बदतमीजी है। एंड उसमें क्या है, जनता को प्रोटेक्ट प्रकट करना है आपको वीडियो के माध्यम से, वो सॉरी कमेंट सेक्शन के माध्यम से। मैं प्लेटफॉर्म दे रहा हूँ, नहीं आपका ट्विटर अकाउंट नहीं आपसे वहाँ लिखा जाता, कमेंट सेक्शन में लिख लो। पढ़ते हैं लोग, हैं लोगों के पास टाइम, ऐसा नहीं है। शेयर करें, लाइक करें। Thank you very much.